हेलो दोस्तो वल्कम टू अनदर व्लॉग हर हर महादेव ओम नमस्षिवाय तो आज मैं दोस्तो आगे हैं हूँ चीना कोडी के राम घाट शिव मंदिर और यह देखिए यह हम लोगों का दामोदर नदी यहां से दोस्तो सभी लोग जल उठाते हैं और जल उठाकर बाबा चं मंदर चुड मंदिर में जाकर जल चड़ाते हैं यह देखिए दोस्तों यहां पर संगीत कारेकरम हो रहा है देखिए दोस्तों सभी कारेकरम का मजा ले रहे हैं आनन्द ले रहे हैं सावन महीना में दोस्तों हर वर्ष चिनाकुडी रामघात में एक कारेकरम होता है औरकेष्ट्रा सावन के उपलक्ष पर इस वर्ष भी हुआ है और अभी दोस्तों यहां पर हजारों की संख्या में भग तायन हुए हैं यह दोस्तों अभी मंदिर के पास का नजारा देख रहे हैं सभी भग आनन्द ले रहे हैं अभी मंदिर के पास का नजारा देख रहे हैं कि मैं आपको बता दूं दोस्तों हमारे चीनापूरी रामघाचन बहुत दूर दूर से ठक्ष धालू आते हैं और यहां पर जल उठाकर चंद्रचूर मंदिर जाते हैं और वहां पर जल चढ़ाते हैं यह देखिए दोस्तों यह नदी के किनारे का भी हुए सबी लोग इंतजार कर रहे हैं कि कब मंदिर खुलेगा और वह नहां कर जल उठाकर चीनापूरी रामघाट में जल चढ़ाकर उसके बाद फिर चंद्रचूर मंदिर की तरफ जाएंगे मैं दिखा रहा हूँ आपको दोस्तों भीड देखिए कितना भीड है यहां पर बहुत सारे लोग आये हैं सर्क गिरुआ गिरुआ औरेंज ही नजर आ रहा है अंधेरे के कारण दोस्तों यहां पे स्पष्ट कुछ नजर नहीं आ रहा है लेकिन यहां बहुत भीड़े दोस्तों बहुत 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 जाता तो फाइनली दोस्तो मंदिर का दरवाजा खुल गया है और आप देख सकते हैं सभी लोग नहा नहा कर लाइन में लग चुके हैं और अभी तक दोस्तो काफी लंबा चौड़ा लाइन लग गया है सभी लोग लाइन में लगे हैं चीना कोडी रामखाट में जल चड़ाने के लिए चीना कोडी रामखाट में बेर जलचड़ाने के बात फिर से चल उठाकर चंद्रचुड मंदिर में जाएंगे और यहां पे दोस्तों पंडीजी सभी लोगों को टीका लगा रहे हैं और देखिए दोस्तों नजारा कितना सुंदर नजारा सभी लोग सनान करके आ हैं और लाइन में लग रहे हैं यह देखिए दोस्तों दामुदर नदी का तो दोस्तों आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स व्लॉग में थैंक यू सो मच